हलो गाइज इस माई यूटूब चैनल एपी क्रियेटर और आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने फोन को एक स्मार्ट 3D लुक दे सकते हैं सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है और सर्च करना है टीएसे फ्लांचर 3D सेल यहां पर आप सर्च करेंगे यहां पर इंस्टाल पर क्लिक करना है और इसको डाउनलोड करना है आप देख सकते हैं यह फाइल 10.56 MB की फाइल है और इसकी रेटिंग 4.5 है और यहां पर डाउनलोडिंग प्रोसेस हो रही है क्योंकि मेरा नेट थोड़ा स्लो है तो थोड़ा टाइम लग रहा डाउनलोड होने पर यह डाउनलोडिंग प्रोसेस अभी चल रही है 55 62 65 प्रोसेस हो रही डाउनलोड हो रहा है अप्लिकेशन आप में भी थोड़ा टाइम लग सकता है इसको डाउनलोड होने पर 95 98 and 100% installing process अब हो रही है आपके फोन पर अब यह इंस्टाल हो गया अब आप open पर क्लिक करेंगे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके फोन की में डिस्पले सो करेंगे जिसमें आप देख सकते हैं कॉंटेक्ड को फास्टट्ली ऊपिन कर सकते हैं आप यहां पर इसली ऊपिन कर सकते हैं इसली उनकी डिटिल देख सकते हैं 3D watch भी आपको सो करेगे और watch को आप rotate करेंगे तो alarm भी आप set कर सकते हैं यहां से new speed को भी आप simply पढ़ सकते हैं आप folder create कर सकते हैं और folder के अंदर app को 3D view में देख सकते हैं यह देखे रोटेट हो रहा है circle में आप देख सकते हैं अब अपनी main screen को decorate कर सकते हैं different type की watch select करके कई सारे function आपको यहां पर मिल दाएंगे आप main screen के section को 3D की तरह slide कर सकते हैं यह देखे rotate हो रहा है जितने आपके section होगे वो slide होगे यहां यह different method यहां पर आप ऐसे select कर सकते हैं ऐसे rotate कर सकते हैं रोटेट कर रहे हैं फर्स्ट टाइम मीनू open करने पर दो से तीन सिगन का time लग सकता है इसके बाद मीनू फर्स्ट लेट कर सकते हैं राइट अपर करने पर three lines हो रही है वहाँ पर क्लिक करेंगे तो option आपको सो करेंगे जहां से आप rotation effect चेंज कर सकते हैं इसके कई सारे option आपको यहां पर मिल जाएगे कई different styles, designs आपको यहां पर so करेंगे इसके बाद अगर आप मीनू जो हैं दूसरे method से देखना चाहते हैं easily assess करना चाहते हैं तो आप यहां से कर सकते हैं अप अपने finger को नीचे की तरफ slide करेंगे main screen पे तो आपको option खुल जाएगे इसके बाद यहां पर alphabetically आपको so करेंगे application आप easily assess कर सकते हैं यहां से आप देख सकते हैं कैसे आप assess कर सकते हैं तो कैसा लगा मेरा video comment और like करें और subscribe करना ना भूले जै हिन जै भारत